नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand live में। दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा हाल ही में झारखण्ड लैंड म्यूटेशन एक्ट 2020 पारित किया गया है। अध्यादेश को मंजूरी दी है राज्य सरकार ने। तो यह काफ़ी चर्चा में है हाल ही के दिनों में। इससे संबंधित हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण फैक्ट्स देखने वाले हैं कि इस एक्ट में क्या प्रावधान किए गए हैं। तो अगर आप झारखण्ड लाइव चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर आज इस वीडियो में झारखण्ड लैंड म्यूटेशन एक्ट 2020 से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट्स यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए प्रमुख बिंदु जो है यहाँ पर मुख्य पॉइंट जो है इस अध्यादेश का वो यहाँ पर देख लीजिए। राज्य मंत्रिमंडल ने झारखण्ड लैंड म्यूटेशन बिल 2020 के गठन को मंजूरी दे दी है। अभी तक झारखंड में ऐसा कोई भी विधेयक नहीं था जिससे जमाबंदी रद्द करने या म्यूटेशन की प्रक्रिया को पूरी तरह से परिभाषित किया गया हो। नए बिल में तीन प्रावधान किए गए हैं। पहला, जमीन की दाखिल खारिज करने के लिए ऑनलाइन आवेदन देना होगा, इस पर सीओ निर्णय लेंगे। तो पहले जो है यहाँ पर ऑनलाइन व्यवस्था की कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं थी। संतुष्ट नहीं होने पर इसके विरुद्ध डीसीएलआर के पास अपील करना होगा। आगे उपायुक्त या एडिशनल कलेक्टर के यहाँ भी अपील की जा सकेगी। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, इस बिल में अवैध जमाबंदी कायम होने या एक ही जमीन का दो जमाबंदी होने पर रद्द करने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, तो एक ही ज़मीन का दो बार यहाँ पर जो बहुत सारे लोग करते हैं कि दो बार जमाबंदी कर लेते हैं, तो इसे रद्द करने का प्रावधान भी किया गया है। पहले यह नहीं था, इसलिए इसके लिए एडिशनल कलेक्टर को अधिकार यह दिया गया है। रद्द करने का अधिकार जो दिया गया है वो एडिशनल कलेक्टर को दिया गया है। इसके विरुद्ध उपायुक्त और रिवीजन मंडल आयुक्त के पास शिकायत की जा सकेगी। इसमें किसानों के लिए खाता पुस्तिका का प्रावधान किया गया है। पुस्तिका का अंचल स्तर पर वितरण किया जाएगा। ठीक है, तो किसानों के लिए खाता पुस्तिका का भी यहाँ पर प्रावधान किया गया है इस विधेयक में। इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, जो है आरोपी की गैर मौजूदगी में भी हो सकेगी सुनवाई। तो आरोपी अगर नहीं भी रहेंगे यहाँ पर उपस्थित कोर्ट में, तब भी यहाँ पर सुनवाई हो सकती है। तो राज्य की अदालतों में अब उन मामलों में भी सुनवाई हो सकेगी जिसमें आरोपी वर्षों से फरार है और कोर्ट नहीं आ रहा है। केस के गवाह बयान दर्ज करा सकेंगे, कागजातों की जांच हो सकेगी और जब आरोपी पकड़ में आएगा तब उसे सजा दी जा सकेगी। तो ये सारे प्रावधान जो है वो इस विधेयक में किए गए हैं। वर्तमान में राज्य में जब तक आरोपी कोर्ट में हाजिर नहीं होता था तब तक सुनवाई शुरू नहीं हो पाती थी। इससे संबंधित विधेयक को स्वीकृति दे दी गई है। कैबिनेट ने आपराधिक वाद में अभियुक्त के अनुपस्थिति रहने पर व फरार रहने की स्थिति में भी वाद के विचारण के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो में संशोधन के लिए दंड प्रक्रिया संहिता झारखंड संशोधन विधेयक 2020 को स्वीकृति। वर्तमान में झारखंड में म्यूटेशन की प्रक्रिया Bihar patent holding maintenance of records act 1973 के तहत की जाती है। तो फिलहाल जो यहाँ पर जो भूमि का जो रजिस्ट्रेशन है या फिर जो भी प्रक्रिया होती है वो बिहार का, बिहार के वक्त का ये एक्ट है और ये 1973 का बिहार का एक्ट है, उसी के तहत यहाँ पर आज तक प्रक्रिया सारी चल रही थी झारखंड राज्य में। लेकिन इस एक्ट में ऑनलाइन म्यूटेशन का जिक्र नहीं है, जिससे म्यूटेशन पर वैधानिक सवाल खड़ा होता है। सुभद्रा देवी बनाम झारखंड सरकार के मामले में हाईकोर्ट में यहाँ पर वादी द्वारा यह सवाल भी खड़ा किया गया। उसके बाद महाधिवक्ता की राय पर राज्य सरकार ने बिहार लैंड म्यूटेशन एक्ट 2011 की तर्ज पर झारखंड लैंड म्यूटेशन एक्ट 2020 का गठन किया है। तो ये काफ़ी चर्चा में रहा था, ये विवाद था यहाँ पर सुभद्रा देवी बनाम झारखंड सरकार का, ठीक है। तो इस विवाद के कारण ही यहाँ पर हाईकोर्ट ने इस मामले का संज्ञान लिया था और उसके बाद यहाँ पर झारखंड सरकार ने यह फैसला लिया कि झारखंड में भी म्यूटेशन का एक्ट यहाँ पर हो और म्यूटेशन एक्ट 2020 का गठन किया गया है झारखंड में, ठीक है। तो अन्य महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर देख लीजिए। तो प्रस्तावित विधेयक की धारा 22 में राजस्व प्राधिकारियों को संरक्षण या सुरक्षा का प्रावधान किया गया है। इस धारा की उपधारा एक में शासकीय कार्यों के लिए संरक्षण सुरक्षा प्रदान किया गया है। इस धारा की उपधारा दो में उपधारा एक में दिए गए संरक्षण सुरक्षा के रहते हुए भी राज्य सरकार अथवा भारत सरकार के सक्षम प्राधिकार द्वारा यदि पूर्व में अन्वेषण की स्वीकृति प्रदान की जाती है तो वैसी परिस्थिति में राजस्व प्राधिकारी के विरुद्ध आपराधिक कार्यवाही, सिविल कार्यवाही, विभागीय कार्यवाही अथवा अन्य माध्यम से किसी भी प्रकार की कार्यवाही कभी भी करने के लिए राज्य सरकार स्वतंत्र है। तो ये जो यहाँ पर मामला है ये काफ़ी विवादों में भी रहा है यहाँ पर। तो राज्य सरकार ने इस पर जो है वो सफाई देने की कोशिश की है कि जो यहाँ पर जो प्राधिकार होंगे, अधिकारी होंगे, ऐसा कहा जा रहा है कि अधिकारी जो होंगे उनको संरक्षण दिया जाएगा। लेकिन जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस परिस्थिति में यहाँ पर राज्य सरकार जो है वो कार्रवाई करने के लिए सरकार स्वतंत्र है, ऐसा भी मेंशन किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर झारखंड लैंड म्यूटेशन एक्ट 2020 से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और झारखंड लैंड म्यूटेशन एक्ट के संबंधित में महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर समझ सके, जान सके इस विधेयक को।